नमस्कार आप देख रही हैं नेक्स्ट नाइन लाइफ होली का तिवहार हमीशा से ही बॉलिवूट का सबसे फेवरिट तिवहार रहा है अब तो कई फिल्मों में होली के सीन्स को दिखाया जाता है लेकिन एक डौर था जब ये सीन नहीं दिखाया जाते थे लेकिन क्या आपको पता है कि होली के रंगों को फिल्मों में फिल्माने की शुरुवात कहां से हुई आखिर कहां से आइडिया आया कि होली के रंगों को फिल्मों में भी दिखाना चाहिए चलिए आपको बताते है बॉलिवुट में होली तब से मनाई जा रही है जब से रंगीन फिल्में नहीं आया करती थी रंग और गुलाल उस वक्त भी उड़ते थे ये बात है साल 1940 की एक फिल्म रिलीज हुई थी जो इसका नाम था औरत औरत फिल्म में पहली बार होली का सीन दिखाया गया था और यहीं से शुरुवात हुई थी बॉलिवुड में होली सेलिब्रेशन की ये बात अलग है कि फिल्म ब्लैक इन फाइट होने की वज़ल से वो रंगीन सीन देख नहीं पाते थे मशूर फिल्म निर्देशक महबूब खान ने इस फिल्म को कुछ समय बाद यानि की 1957 में रिमेक किया और उसके बाद फिल्म मदर इंडिया के नाम पर एक बार फिर से होली के सीन दिखाया गया मदर इंडिया में होली का सीन दिखाया गया, लोग ने इस सीन को काफी पसंद किया और ये फिल्म सूपर डूपर हिट रही, मदर इंडिया में कई सितारों का नाम जुड़ा था, इसमें नर्गिस राजकुमार, राजेंद्र, कुमार सुनील दद जैसे उम्दा कलाकार थे, इस फिल्म में होली के रंग भी नज़र आये थे, वैसे महबूब खान इससे पहले कई बार फिल्म में बना चुके थे, लेकिन फिल्म का नाम था आन जिसमें दिलिप कुमार, निम्मी, नादिरा और प्रेम नाज जैसे नामी कलाकार मौजूद थे, ये फिल्म में रिलेज होई थी 1952 को, इस फिल्म में भी महबूब ने होली का सीन खास तोर पर दिखाया गया था, याने की अधिकांश फिल्मों में महबूब ने होली का सीन खास तोर पर दिखाया है, अपनी फिल्मों में इन सीन्स को दिखाने की वज़र से उनकी फिल्म काफी जादा सूपर उस वक्त में जब बॉलिवुड में होली का सीन, होली का सेलेबरेशन उसका उत्सव नहीं दिखाया जाता था, तब महभूब खान वो निर्देशक थे, जिन्होंने इस सीन को दिखाना शुरू किया और तब से शुरू हुआ सिलसला होली सेलेबरेशन का, अब तो कई फिल्म महभूब खान ने की थी, और आज तक उन्हें ही बॉलिवुड में होली के सेलेबरेशन की शुरूआत करने की क्रेडिट दी जाती है,